दोस्तों T20 में भारत को मात देने के बाद गौहाटी में ऑस्टेलिया इटीम की बस पर पत्रा हुआ है फिंच ने इस बाद की पुष्टी की है अपने ट्विटर बर एक पोस्ट करते हुए भारत और ऑस्टेलिया के बीच गौहाटी में खेले गए T20 में टीम इंडिया को आठ विकेट से मिली करारी हार के बाद अग्यात लोगों ने ऑस्टेलिया इटीम की बस पर हमला किया ओपनर एरॉन फिंच ने ट्विटर और इंस्टाग्राम पर बस के तूटे हुए कांच की तस्वीर साज़ा करते हुए घटना की पुष्टी की है फोटो पर फिंच ने कैपसन लिखा होटल लोटते हुए टीम बस की खिड़की पर पत्थर मारा गया ये डरावना है फिंच के इस ट्वीट के बाद उस्टेलिया इटीम की सुरक्षय पर सवाल खड़े हो गए हैं ये हरकत किसने की इस बात कब तक कुछ भी पता नहीं चला है दोस्तों आप इस वीडियो में वो फोटोस देख सकते हैं जो फिंच ने अपने ट्वीटर हैंडल पर पोश्ट की हैं और उन्होंने क्या लिखा है अब ये हरकत किसने की है उसे तो धूमना जरूरी है और वो धूमने के लिए अब पुलिस कड़ी निगरानी रख रही है और श्टेलिया टीम के सभी खिलाडियों पर और इनकी सुरक्षब बढ़ा दी गई है तो दोस्तों इस वीडियों फिलाल इतना ही लेकिन इसी प्रकार की कुछ और लेटेस्ट अपडेट्स और इंट्रेस्टिंग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप अभी आरस अंटर्टेन्वेंट को सब्सक्राइब करें